दोस्तो आँ डाउन ट्रेंट बोला था टेलिग्राम पे जाके चक करिएगा डाउन ट्रेंट से देखेगा लॉस रिकावरी हुई है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा टाइम के साथ बताया जाता है जाके जॉइन करिएगा और मुझे यहाँ पे बहुत अच्छे लेविल मिलना है फिन निप्टी में तो कल आपका बड़ी हाँ देखेगा बड़ी हाँ एक्सपारी होने वाला है लेकिन मुझे लगता है कि मार्केट है जो यहाँ पे कंसॉलिडेशन कर रहा है इस पर्टिकुलर लेविल पे यह कंसॉलिडेशन थोड़ा सा देखेगा नीचे की तरफ जा सकता है नीचे के तरफ chances ज्यादा है क्योंकि यहाँ पे जो pattern बन रहा है मैं आपको भी बताऊंगा pattern बन रहा है जो चार market है जो US की market है जो Asian market है जो top market है जिसके देखेगा इंडिया के stock market का impact भी पड़ता है और इंडिया भी उससे क्या होता है प्रभावित होता है तो मैं ऐसे आपको multiple ऐसे reason दूँगा कि अगर market आपको देखेगा कल कहीं पे भी कहीं पे भी देखेगा उननेच छेसो चालिस पे या फिर सम्थिंग कहीं पे भी उननेच छेसो बीज के आसपास कहीं पे भी देखने मिलता है जैसे आज आपने scalp किया downtrend के लिए वैसे ही कल करना है यह तो बहुत clarity रखे यह मैंने कल भी बताया था आज जिसने जिसने भी करा पहले 5 मिनिट का पहले 10 मिनिट के 15 मिनिट के candle देखेगा आपको कितनी जल्दी scalp में profit होता यह आपको समझ में आ जाएगा तो मेरे लिए कल का resistance होगा 19.640 यहां कही market मिल जाता है sell करेंगे और अगर आप देखेंगे नीचे अगर बहुत ज़्यादा gap down खुल जाता है तो आपको यह बहुत अच्छी तरीके से दिमाग में रखना है कि 19.480 अभी एक support है क्या है 19.480 जो है अभी भी एक support बना हुआ है तो जब तक market इसके नीचे नहीं आएगा तब तक तो कोई बात ही नहीं है तो यहां से support लेके अगर यहां पर कही market मिलता है तो call by करके इंदमनी का scalp आपको करना है तो यह दोनों zone अभी market की रहेंगी अब फिर nifty कल decide करेगा फिर nifty break or make करता है कहीं कुछ तो वो आपको impact देखने हों मिलेगा लेकिन अभी इसी particular zone में देखने हों मिलेगा और यह level पक्का तूटेंगे यह किसी भी side तूटें लेकिन event ऐसे है कि तूटेंगे और बहुत देखीगा या तो जादा 4-500 नीचे की तरफ आप जाओगे बैंक nifty में या तो 4-500 उपर की तरफ जाओगे लेकिन अभी के लिए फिर से बोलूँगा आज भी बोला था यह resistance है आप जाके check out कर लो यह resistance है और यहाँ जिसने भी market open होते ही देखेगा थोड़ा बहुती थोड़ा बहुती risk लिया होगा तो भी उन्होंने देखा होगा कि first three candle जाके देखे कैसे बनी है one one minute की तो सीधा profit हुआ है इसमें कोई भी doubt नहीं है आपने जो अभी देखा upcoming video में कि यहाँ पे किस तरीके से profit हुआ है तो मुझे लगता है 45,000 जब तक उपर नहीं बैठता है market अब तक तक तो वो sell zone में अगर यहाँ पे कहीं खुल जाता है फिर से sell करिए नीचे की तरफ जब देखेगा आपको यह 600 के नीचे चला जाने लगे जब भी bank rifty कल के दिन 600 के नीचे चलने लगे तो फिर रास्ते खुल जाएंगे आपको देखेगा 4,4 देखेगा 4,4,0 के किसके 4,4,4,4,0 के तो यह रास्ते आपके खुल सकते हैं उपर की तरफ जब तक 45,000 के उपर चुकि manipulation बहुत चलना है उपर देखेगा market को ऐसा दिखाया जा रहा है कि market में सब ठीक ठाके और चानक से market को छोड़ दिया जाता है तो यह चीज़ें आपको तभी समझ में आएंगी जब आप ज़्यादा से ज़्यादा practice कर चुके होगे experience हो चुके होगे market में कि कब तक trade नहीं लेना है कब तक wait करना है कब तक जल्दी निकल लेना है कब देर तक wait करना है यह सारी बातें देखेगा आपकी क्या होती है इसी basis पे decisive होती है अब मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ Reliance industry देखेगा भी UK के market में ज्यादा देखेगा strong नहीं है और यहाँ पे strength नहीं आएगी तो Nifty में strength नहीं आएगी same HDFC bank है अगर आप New York में देखेंगे तो यहाँ पे भी कोई जड़ा strength नहीं देखने हो मिल लेगी है फिर आगे मैं pattern दिखाता हूँ pattern में आपको उता रहा हूँ देखेगा US का market काफी अच्छा उपर गया था but after that pattern देखे पूरे हफते का pattern देखे यह देखेगा rejection आ रहा है pattern देखेगा pattern यह देखे यह pattern बन रहा है तो हो सकता है यहाँ से हो के फिर से rejection आए तो US का market भी rejection ले सकता है यह pattern बन रहा है जिस कारण bank nifty भी हमारा वहाँ पे same pattern पे behave कर रहा है अब मैं आपको US काई नहीं दिखाता हूँ अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे US के साथ सा निक्काई का इससे देखेगा बहुत impact पड़ता है यह देखेगा हफते भर का pattern देखे pattern आप देखेंगे तो यहाँ पे भी same downtrend pattern आपको देखने को मिलेगा इसके बाद अगर आप hensing देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको यह देखेगा यहाँ पे sharp fall आया यहाँ पे manipulation आया यहाँ पे manipulation आया तीन जगे manipulation करके market को sharp fall की तरफ भेजा गया है same US market में भी ये pattern देखने हो मिला है इसलिए अभी seller Harvey है ये देखेगा US में अच्छी news आये थी Friday को बट after that देखेगा क्या हुआ उसके अभी sharp fall आपको देखने हो मिला तो ये क्यों हो रहा है जो कि अभी sellers Harvey है market में और क्यों Harvey है इसका big reason में आपको देता हूँ उसका big reason ये है जो हमारी currency में किसी भी तरीके के strength देखने को ने मिल लिए all time low के आसपास जब तक हमारी currency रहेगी तब तक banko में तब तक nifty में panic देखने को मिलेगा तो इसी तरीके के strategy देखने को मिलने है उपर की तरफ sell on rise की strategy रखनी है वीडियो अच्छा लगी तो like, share, subscribe करना भूलेगा thank you so much